जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आधुनिक भारतीय इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए, पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, गीता रहस्य के लेखक है। गीता रहस्य के लेखक कौन है? बाल गंगाधर तिलक इसका सही आंसर हो जाएगा। गीता रहस्य के लेखक बाल गंगाधर तिलक। अगला क्वेश्चन देखिए, कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था गांधी मर सकते हैं पर गांधीवाद हमेशा जीवित रहेंगे? तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कराची अधिवेशन। अब कब बोला गया था? 1931 में। क्लियर है, 1931 में गांधी जी के जरिए बोला गया था कि गांधी जी मर सकते हैं, गांधी मर सकते हैं पर गांधीवाद हमेशा जीवित रहेंगे। कराची अधिवेशन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस अंग्रेज शासक ने समाचार पत्रों में से प्रबंध हटाए थे? तो प्रबंध हटाए थे समाचार पत्रों में से कौन से अंग्रेज शासक ने? तो चार्ल्स मैटकाफ इसका सही आंसर हो जाएगा, चार्ल्स मैटकाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नील क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? नील क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो दिगंबर विश्वास और विष्णु चरण विश्वास, इन दोनों ने नील क्रांति का नेतृत्व किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, राम मोहन रॉय, राम मोहन रॉय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो राम मोहन रॉय को राजा की उपाधि दी थी अकबर द्वितीय ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राम मोहन रॉय को राजा की उपाधि किन्होंने दिया था? अकबर द्वितीय ने। तब जाकर के राजा राम मोहन रॉय इनका नाम पड़ा। अगला क्वेश्चन देखिए, आज़ादी के बाद भी कई सालों तक गोवा भारत का हिस्सा नहीं था, तो यह यह क्षेत्र किसके अधीन था? तो देखिए, पुर्तगालियों के अधीन था। 1947 के बाद भी गोवा स्वतंत्र नहीं हुआ था, तब जाकर के जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू के आदेश से 24 आवर में ही पुर्तगालियों को गोवा से हटाया गया, ठीक है, और फिर इनको आज़ाद किया गया। चलिए, तो सबसे लास्ट में अगर देखा जाए भारत देश के कौन सा ऐसा राज्य जो कि सबसे अंत में स्वतंत्र हुआ, तो वो है गोवा, ठीक है, और किन के अधीन था? पहले पुर्तगालियों के अधीन थे। अगला क्वेश्चन देखिए, किसने भारत छोड़ो आंदोलन के वक्त जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों का नेतृत्व किया था? ठीक है, भूमिगत गतिविधियों का नेतृत्व किया था भारत छोड़ो आंदोलन के वक्त, वो भी जेल से फरार होकर के। तो जयशंकर नारायण इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जयशंकर नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि किसने तीनों गोल मेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तीनों गोल सम्मेलनों में भाग लिया था तो डॉक्टर अंबेडकर, ठीक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि किसने बंगाल विभाजन, जो कि 1905 में था, किसने बंगाल विभाजन के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? बंगाल विभाजन जो कि 1905 में हुआ था, इनके विरोध हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसका सही आंसर हो जाएगा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी। अगला क्वेश्चन देखिए, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? तो रामचंद्र पांडुरंग इसका सही आंसर हो जाएगा, रामचंद्र पांडुरंग तात्या टोपे का वास्तविक नाम। चलिए अब हम लोग जी जीएस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन देखिए जीएस का, तो जीवाश्म विज्ञान के जनक किसे माना जाता है? जीवाश्म विज्ञान के जनक है आपका लियोनार्डो दा विंची, ठीक है, लियोनार्डो दा विंची इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जीव विकास को सबसे पहले किसने समझाया? जीव विकास को सबसे पहले किन्होंने समझाया था? तो लेमार्क नाम का वैज्ञानिक जिन्होंने जीव विज्ञान को सबसे पहले समझाया था। स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए क्या मिलाया जाता है? स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए क्या मिलाया जाता है? तो क्रोमियम इसका सही आंसर होगा। स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए क्रोमियम मिलाया जाता है, ठीक है, क्रोमियम। अगला क्वेश्चन देखिए, कार्य का सी जी एस मात्रक क्या है? तो अर्ग इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सेंटीमीटर ग्राम एंड सेकेंड इसका फुल फॉर्म हो गया, सेंटीमीटर ग्राम एंड सेकेंड। तो कार्य का वर्क का सीजीएस मात्रक क्या है? अर्ग। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त के जमने के किस आयन की भूमिका होती है? रक्त जो जमता है तो उसमें कौन से आयन का भूमिका होता है? तो कैल्शियम आयन, ठीक है, कैल्शियम आयन इसका सही आंसर हो जाएगा। रक्त दाब को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो यह जो बीपी होता है उनको मापा जाता है स्फैग्मोमैनोमीटर, स्फैग्मोमैनोमीटर। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्वप्रथम किस विज्ञान किस जीव में रक्त दाब मापा गया? सबसे पहले कौन से जीव जिसमें ब्लड प्रेशर को मापा गया था? तो घोड़ा इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? बाइल जूस जो होता है वो शरीर में कौन से भाग से निर्माण होता है? तो लीवर इसका सही आंसर हो जाएगा, जो कि शरीर के सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन है। क्लियर है? हमारे शरीर के सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन जो कि यकृत है, जहाँ से बाइल जूस स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि लैंगरहैंस का द्वीप कहाँ पाई जाती है? लैंगरहैंस का द्वीपिका ये आप ये अमाशय सॉरी अग्नाशय में पाया जाता है और अग्नाशय जो होता है वो अल्फा बीटा गामा तीन प्रकार के सेल से मिल करके बना होता है। अल्फा सेल जो होता है वो इंसुलिन का निर्माण करता है, जो शुगर लेवल को बढ़ाने से बचाता है, और बीटा सेल ग्लूकागोन को निर्माण करता है, जो कि शुगर लेवल को घट जाने से बचाता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए। अच्छा, दूसरा बात है कि अग्नाशय ग्लैंड और फिर ऑर्गेन दोनों की तरह वर्क करता है, क्योंकि ऑर्गेन जब बनता है उस कंडीशन में ये अग्नाशयिक जूस का निर्माण करता है और ग्लैंड जब होता है उस कंडीशन में इंसुलिन और ग्लूकागोन का निर्माण करता है, क्योंकि ग्लैंड का काम है हार्मोन को स्रावित करना, ऑर्गेन का काम है जूस का स्रावित करना, जो कि पाचन तंत्र में मदद करता है। इस प्रकार से अग्नाशय एक प्रकार का ऑर्गेन भी है और एक प्रकार का ग्लैंड भी है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रथम महिला जिन्होंने भौतिकी और रासायनिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है, कौन सी ऐसे प्रथम महिला जिन्होंने फिजिक्स और रसायन विज्ञान दोनों में नोबेल पुरस्कार मिला था इनको? तो मैडम क्यूरी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मैडम क्यूरी। अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्र ग्रहण घटित होता है, चंद्र ग्रहण कब घटित होता है? तो पूर्णिमा के दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि सूर्य ग्रहण कब होता है? तो प्रतिपदा यानी कि अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण होता है और पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण होता है। प्रकाश का सात रंग होते हैं, तो रंगों को अलग अलग करने का क्या तरीका है? तो पहला तरीका कि उनको प्रिज्म के जरिए हम लोग रंगों को अलग अलग कर सकते हैं। देखिए जो सनलाइट होता है वाइट लाइट, वाइट लाइट में सेवन लाइट इंक्लूड होता है, जो कि हम लोग याद कर सकते हैं विबग्योर से, B I B G Y O R, ठीक है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। तो ये एक प्रिज्म से रंग को अलग अलग किया जा सकता है, ठीक है। प्रिज्म क्या होता है? तो कांच का बना होता है प्रिज्म, जिसका एक पॉइंटेड होता है और नीचे जो होता है एक चतुर्भुज आकृति का होता है, ठीक है। नीचे जो होता है एक चतुर्भुज आकृति का होता है, ऊपर जो होता है एक पॉइंटेड होता है पिरामिड की तरह, ठीक है। वाइट लाइट जैसे ही आता है ये क्या करता है, ये सेवन पार्ट्स में इसको डिवाइड कर देता है, वही है आपका विबग्योर। अगला क्वेश्चन देखिए, और वाइट लाइट का सात भागों में टूटना ही वर्ण विक्षेपण कहलाता है, प्रोसेस को कहलाता है वर्ण विक्षेपण। अगला क्वेश्चन देखिए, हमें वास्तविक सूर्योदय से कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य दिखाई देने का कारण क्या है? तो देखिए वास्तविक सूर्योदय नहीं उगा रहता, लेकिन पहले ही उनकी छवि हमें दिखाई देती है। ऐसा इसीलिए क्योंकि प्रकाश का अपवर्तन होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास हम लोग प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन को समझे थे। देखिए प्रकाश का परावर्तन क्या होता है कि एक ही माध्यम में जब लाइट आता है और किसी सरफेस से टकरा के वापस लौट जाता है तो इनको कहेंगे, इस प्रोसेस को कहेंगे प्रकाश का परावर्तन। लेकिन अगर वो दो मीडियम का यूज करके लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में पास करता है और वो अपने पथ से विचलित हो जाती है तो इनको कहेंगे प्रकाश का अपवर्तन। और इन्हीं अपवर्तन के कारण ही सूर्योदय उगने से पहले ही दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि सावन के दो भिन्न भिन्न व्यास, सावन के दो भिन्न भिन्न व्यास के बुलबुलों को एक नली द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाए तो क्या घटित होगा? देखिए सावन नहीं होगा, साबुन होगा, ठीक है ना, साबुन के दो भिन्न भिन्न व्यास के बुलबुले। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कि छोटा बुलबुला तथा छोटा वो बड़ा बुलबुला और बड़ा हो जाएगा। मतलब कि जो छोटा बुलबुला होगा वो बड़ा बुलबुला से कनेक्ट होकर के दोनों आपस में जुड़ जाएगा और ये जो बड़ा बुलबुला होगा और भी बड़ा हो जाएगा। ठीक है, कहने का मतलब ये है कि दो व्यास वाला बुलबुला, साबुन का जो बुलबुला होता है, इनको अगर समीप लाया जाएगा तो क्या होगा, तो दोनों क्या होगा, अट्रैक्शन करेगा और ये जो छोटा बुलबुला है इनका एयर इसमें इंक्लूड हो जाएगा, जिसके कारण ये और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, परावर्तित प्रकाश में ऊर्जा क्या होता है? तो आपतन कोण पर निर्भर नहीं करता। परावर्तित प्रकाश का ऊर्जा आपतन कोण पर निर्भर नहीं करती है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, मृग तृष्णा के बारे में। तो मृग तृष्णा जो होता है वो उदाहरण है। तो देखिए जब अपवर्तन का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, अपवर्तन होता है या फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है तो ही जाकर के मृग तृष्णा होता है। और ये इनका उदाहरण है। एक्चुअल में क्या होता है कि रेगिस्तान वाला इलाका में बहुत सारा रेत जब हीट होता है, है ना, रेत क्या होता है, रेगिस्तान वाला इलाका में सनलाइट के कारण बहुत ज़्यादा हीट होता है, जिसके कारण रेगिस्तान का जो रेत होता है जस्ट उसके ऊपर ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि वो छिछला जैसा दिखाई देता है, ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि वहाँ पर वाटर का कुछ अंश हो। लेकिन जैसे कोई व्यक्ति या कोई मृग यानी कि हिरन सामने जाता है तो पता चलता है कि वहाँ पर कोई भी पानी का अंश नहीं है।
ठीक है, इसी चीज़ को बोला गया है मृग तृष्णा, ठीक है ना। मृग का मतलब होता है हिरण और तृष्णा का मतलब होता है कि एक प्रकार से धोखा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, और ये किसके कारण होता है? अपवर्तन के कारण या फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो इसकी तो इसकी क्या होता है? आवृत्ति समान बनी रहती है। देखिए आवृत्ति समान बनी रहती है, बट जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उनका जो डायरेक्शन होता है वो चेंज हो जाता है, या फिर वो नॉर्मल की ओर झुक जाता है या फिर नॉर्मल से परे हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है क्योंकि, आसमान का कलर नीला क्यों दिखाई देता है? क्योंकि छोटी तरंगदैर्ध्य वाला प्रकाश बड़ी तरंगदैर्ध्य वाले प्रकाश की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्णित होती है। कहने का मतलब है कि वाइट लाइट में सेवन कलर होता है, सेवन कलर में जो ब्लू कलर होता है उसका प्रकीर्णन ज़्यादा होता है, ठीक है ना। ज़्यादा प्रकीर्णन होने के कारण क्या होता है कि आसमान आ, ब्लू कलर का दिखाई देता है। अब वो ज़्यादा फैलने के कारण वो स्काई ब्लू कलर का प्रतीत होता है। क्लियर है। तो अगर देखा जाए तो प्रकीर्णन के कारण इसका सही आंसर होगा, ठीक है। आ, ब्लू कलर का प्रकीर्णन के कारण आसमान का कलर नीला दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतर्दर्शी यानी कि इंडोस्कोप क्या होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इंडोस्कोप। यह आहार नाल के भीतर देखने के लिए प्रयुक्त एक प्रकाशिक यंत्र होता है। आहार नाल का मतलब होता है जिस नली के जरिए भोजन इंटर करता है, उस नली को व्यू करने के लिए प्रकाश प्रकाशिक यंत्र होता है, उसमें लाइट लगा रहता है, ठीक है ना। तो एक्चुअल में इसका मेन वर्क होता है कि आहार नली को व्यू करवाना, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, थैंक यू।